हिजबुल्लाह को नए चीफ मिल गए हैं तो इधर ईरान को नया सुप्रीम लीडर मिल गया है। ईरान के नए सुप्रीम लीडर जो हैं वो अयातुल्लाह अली के दूसरे बेटे जो हैं उनको ईरान का नया सुप्रीम लीडर बनाया गया है। इनका नाम है दोस्तों मुस्तबा। जी हाँ, मुस्तबा, इनको ईरान का नया सुप्रीम लीडर घोषित किया गया है। लेकिन दूसरी तरफ हिजबुल्लाह के जो नए चीफ नईम कासिम बने हैं, उनकी तरफ से जो स्ट्रैटेजी अपनाई जा रही है इस युद्ध में, वो लगातार आक्रामक दिखाई दे रहा है। अब हिजबुल्लाह ने इज़राइल पर जो अटैक किया है उससे भारी तादाद में इज़राइल के आईडीएफ पर हमला किया गया है, जहां पर इज़राइल के आईडीएफ के सोल्जर्स जो है उनको बुरी तरीके से मार गिराया है। इस बार हिजबुल्लाह ने आईडीएफ के 12 जवानों को मार गिराया है। दोस्तों, इस वक्त की बड़ी जानकारी, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि कैसे हिजबुल्लाह ने अपने मिसाइल्स, ड्रोन, रॉकेट्स और तमाम हथियारों की वजह से इज़राइल पर लगातार हमला कर रहा है और इस कदर हमला कर रहा है कि इज़राइल हर तरह से, जी हाँ, हर तरह से त्राही त्राही करता हुआ नजर आ रहा है। इज़राइल का कई शहर इस वक्त जलता हुआ दिखाई दे रहा है। उन तमाम शहरों के बारे में भी बताएंगे कि क्या हो रहा है और किस तरीके से इज़राइल के अंदर आक्रामकता हिजबुल्लाह के जरिए दिखाई जा रही है। हालांकि इज़राइल भी लेबनान पर अटैक कर रहा है, हिजबुल्लाह के संगठन को मारने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हिजबुल्लाह भी तगड़ा जवाब दे रहा है। हिजबुल्लाह भी कह रहा है कि वो हर एक बदला इज़राइल से लेगा, हर एक मौत का बदला जो है इज़राइल से लिया जाएगा, जिसका खामियाजा नेतन्याहू और उनकी सरकार को भुगतना पड़ेगा। आप सभी को पता है दोस्तों कि पिछले एक साल से इज़राइल ने गाजा पर किस तरीके से हमला किया और वहां पर बच्चे, महिला, बुजुर्गों को निशाना बनाया गया, हॉस्पिटल्स को, स्कूल्स को निशाना बनाया गया, जहां पर पचास हजार से ज्यादा लोगों की जानें जा चुकी हैं। और इसी वजह से हिजबुल्लाह और ईरान जो एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं, उन्होंने भी साफ तौर पर कहा है कि अब इस युद्ध को आखिरी मोड़ पर लाकर ही अंजाम दिया जाएगा, इस युद्ध में इज़राइल को हम हराएंगे। ऐसा ऐलान जो है वो हिजबुल्लाह के नए वाले चीफ और सुप्रीम लीडर के जरिए दिया गया है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको वो तमाम तस्वीरें दिखा दूं जहां पर हिजबुल्लाह के जरिए 12 सोल्जर्स को, जी हां, एक दर्जन सोल्जर्स को जो है निशाना बनाया गया है। कहा जा रहा है कि ये इज़राइल का एक शहर है और जहां पर अल कसम ब्रिगेड्स के जरिए हमला किया गया है और इस हमले में 12 से ज्यादा सोल्जर्स जो हैं वो अब इज़राइल के नहीं बचे हैं, उनकी हत्या कर दी गई है।
टाइम्स ऑफ इंडिया के हवाले से ये खबर शेयर की गई है और ये जानकारी साझा की गई है। बाकी आपको और भी तमाम जानकारी साझा करते हुए बताऊंगी कि क्या हो रहा है और किस तरीके से मिडिल ईस्ट की जो लड़ाई है वो लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है, कम होने का नाम नहीं लिया जा रहा है। मिडिल ईस्ट ऑब्जर्वर के जरिए एक वीडियो शेयर करते हुए जानकारी साझा की गई और कहा जा रहा है कि हिजबुल्लाह ने तल अबीब पर, जी हां, तल अबीब पर इस बार बम से हमला किया है। पहले तो रॉकेट्स, ड्रोन और मिसाइल से अटैक हो रहा था, लेकिन अब हिजबुल्लाह जो है बॉम्ब से अटैक करता हुआ नजर आ रहा है, ऐसा मिडिल ईस्ट ऑब्जर्वर पेज से शेयर करते हुए जानकारी साझा की जा रही है। आगे आपको और भी जानकारी दूंगी दोस्तों कि कैसे इस वक्त तल अबीब और कई शहर इजराइल का जो है वो धुआं धुआं नजर आ रहा है। हर तरफ अफरा तफरी का माहौल मचा हुआ है और बंकर्स में लोग छुपने को मजबूर हैं, ऐसी हालत जो है वो कर दी गई है। वहीं आपको आगे बता दूं दोस्तों कि आरकेएम news के हवाले से, जी हां, आरकेएम टाइम्स के हवाले से खबर सोशल media पर साझा की गई है और बताया जा रहा है कि असद और आईआरजीएस दमिश्क पर इजराइल के हवाई हमले और गोलान हाइट्स पर आईडीएफ के ठिकानों के बड़े पैमाने पर जवाबी कार्रवाई की तैयारी जो है वो की जा रही है ईरान और हिजबुल्लाह की तरफ से। ईरान ने भी साफ तौर पर कहा है कि वो इजराइल को सबक सिखाएगा, जिसकी तैयारियां पूरी कर ली गई है। लगातार ईरान की तरफ से जो है अपडेट्स आ रहे हैं कि उनकी तरफ से कैसे जो है हर एक चीज़ को पुख्ता कर लिया गया, अपने शहर को पूरी तरीके से सुरक्षित कर लिया गया है, जहां पर अगर इजराइल कोई भी हरकत करता है, कोई भी अटैक करता है तो उसके ड्रोन्स, उसके मिसाइल्स को हवा में ही मारकर गिरा दिया जाएगा। मिडिल ईस्ट ऑब्जर्वर ने और भी खबर शेयर करते हुए जानकारी साझा की है दोस्तों। वो जानकारी मैं आपको बता दूं कि उन्होंने लिखा क्या है। उन्होंने लिखा है कि इस्लामिक प्रतिरोध द्वारा जो नस्र एक और फज्र पांच मिसाइलों से हाइफा और कैरमल क्षेत्रों में इजराइल के सैन्य ठिकानों को निशाना हिजबुल्लाह के जरिए बनाया गया है। तो ये जो है जानकारी निकलकर सामने आ रही कि हिजबुल्लाह का जो नस्र और फज्र जो मिसाइल है उससे इजराइल पर जो है हमला किया गया है। आगे दोस्तों आपको एक और बड़ी जानकारी दे दूं करंट रिपोर्ट के हवाले से। यहाँ पर बड़ी खबर सामने आ रही है कि कैसे तीस से ज़्यादा सोल्जर्स जो हैं वो इजराइल के मारे गए हैं। जी हाँ, अल मियादीन की रिपोर्ट के हवाले से खबर आ रही है दोस्तों कि दक्षिण लेबनान के चामा शहर पर कब्जा करने के लिए इजरायली सेना के ऑपरेशन के दौरान पांच इजरायली सैनिक मारे गए, तीस से ज़्यादा लोग घायल हो गए हैं, दो मरकबा टैंक्स जो हैं वो नष्ट कर दिया गया है। करंट रिपोर्ट के हवाले से ये खबर सामने आ रही है। वहीं प्रेस टीवी के हवाले से खबर बताया जा रहा है दोस्तों कि बैलिस्टिक मिसाइल से तल अबीब पर हिजबुल्लाह के जरिए अटैक किया गया है, जहां पर तल अबीब हर तरीके से आग की चपेट में नजर आ रहा है। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि प्रेस टीवी ने एक आर्टिकल शेयर करते हुए इसकी जानकारी साझा की है।
वहीं आपको दूसरी जानकारी ये भी दे दूं दोस्तों कि कैसे स्प्रिंटर फैमिली की तरफ से खबर शेयर करते हुए दिखाया गया है कि हिजबुल्लाह की रॉकेट्स, जी हाँ, हिजबुल्लाह की रॉकेट्स जो हैं इजराइल के सेट, सैटेलाइट पर जो है नॉर्दर्न इजराइल में उनको तबाह करता हुआ नजर आ रहा है। इजराइल का जो सैटेलाइट है वो हिजबुल्लाह के रॉकेट ने नष्ट कर दिया है। तो एक एक करके तस्वीरें जो हैं वो लगातार सामने आ रहा है। वहीं ईरान मिलिट्री ने भी कुछ बड़ी और अहम जानकारी साझा करते हुए खबर शेयर किया है और कहा है कि देखिए किस तरीके से ईरान की तरफ से तैयारियां शुरू कर दी गई है। कहा जा रहा है कि अगर, जी हाँ, अगर 48 घंटों के भीतर सैन्य परमाणु क्षमता हासिल कर सकते हैं तो वो गलत नहीं है, क्योंकि उनके पास जो है 48 घंटे के अंदर वो सैन्य परमाणु परीक्षण की जो तैयारियां हैं वो करते हुए नजर आ रहे हैं। 24 घंटे के अंदर जो है वो इज़राइल पर अटैक कर सकते हैं, ऐसी जानकारी निकलकर सामने आ रही है। वहीं एक सुलेमान अहमद नाम के एक यूज़र, उन्होंने तेल अवीव की वीडियो शेयर करते हुए दिखाया है कि देखिए इस वक्त क्या हश्र और क्या हालत तेल अवीव का हो रहा है। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं ये इजराइल की राजधानी तेल अवीव है, जहां पर हर तरफ आग आग और आग ही दिखाई दिया जा रहा है। वहीं आरकेएम media के हवाले से भी कुछ खबर शेयर करते हुए जानकारी साझा की गई है दोस्तों, और इस खबर में जी हाँ ईरान के सुप्रीम लीडर की तस्वीरें लगाई गई है। ईरान के शहर में कहा जा रहा है कि ईरान का कहना है कि अब जी हाँ अब शाहब थ्री जो इनका मिसाइल है उसके साथ इजराइल के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने का समय आ चुका है। ये एक तरल ईंधन वाली बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे आईआरजीसी द्वारा विकसित किया गया है। ईरान का ऑपरेशन प्रॉमिस थ्री जो है वो इजराइल पर जल्द ही हमला करने की तैयारी करता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसकी तस्वीर ईरान की तरफ से शेयर करते हुए जानकारी साझा की गई और बताया जा रहा है कि इस वक्त ईरान के शहर में लगाया गया है। वहीं करंट रिपोर्ट के हवाले से भी कुछ खबर निकलकर सामने आ रही है दोस्तों, जहां पर करंट रिपोर्ट के हवाले से बताया जा रहा है कि कैसे इजराइल मिलिट्री लगातार कमज़ोर होती हुई दिखाई दे रही है। कहा जा रहा है कि एक नवंबर से आईआरजीसी विशेष बलों ने दक्षिण ईरान में एक बड़े खतरे को बेअसर कर दिया, जिसमें इजराइल के मोसाद से जुड़े तेईस जो खुफिया एजेंसी से जुड़े लोग हैं उसको वहां पर मार गिराया गया है और 46 से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया है जो मोसाद के जरिए जी हाँ जासूसी कर रहे थे। ये खबर प्रेस टीवी के हवाले से सामने आई है, जहां पर कहा जा रहा है कि कैसे उन मोसाद के जो जासूस हैं उनको निशाना बनाकर इजराइल को कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। वैसे तो आईडीएफ पर निशाना लगातार हिजबुल्लाह यमन के जरिए बनाया जा रहा है, लेकिन मोसाद पर भी कड़ी निगरानी ईरान और हिजबुल्लाह की तरफ से लगाई गई है, जहां पर मोसाद को काफ़ी कुछ देखना और उठाना पड़ रहा है, क्योंकि लास्ट टाइम जब ईरान की तरफ से हमला हुआ था तो मोसाद के बिल्डिंग, जी हाँ, मोसाद के हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया था, जिसमें इज़राइल को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा था। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।